आपका स्वागत है मेरे channel extra Prachi three one पे। मैं हूँ Prachi एंड आज की वीडियो में मैं बताऊँगी दो कली की Petticoat की सबसे सरल और आसान तरीका और चार कली की Petticoat को इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए thank you so much and जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आपको। तो ये कपड़ा भी मैंने दो मीटर लिया है और दो मीटर कपड़ा है, मैं मेज़र करके बता देती हूँ। और हमें ऐसे जब भी Petticoat की कटिंग करनी होती है तो बस दो मेज़रमेंट चाहिए, एक चाहिए लंबाई की और एक कमर की। तो हमारी तैयार लंबाई है चौंतीस इंच और हमारी कमर जो तैयार करनी है हमें चौवालीस इंच की तैयार रखनी है, जो लूजिंग ऐड करके है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो अच्छी लगेगी तो चैनल को SCBRIBE कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं नीचे से डोरी के लिए लगभग एक इंच की पट्टी, ऐसी दो पट्टी कट कर लूंगी। और अगर आपकी लंबाई प्रॉपर नहीं हो रही हो इस पट्टी को हटाने पे तो पट्टी साइड से हटाइएगा, जैसे नॉर्मली आप Petticoat में हटाते हो। चलिए अब हम इसे फोल्ड कर लेते हैं। इस तरीके से हमें चार फोल्ड कर लेना है। देखिए बिल्कुल ऐसा दिखेगा ये। देखिए ये डबल फोल्ड इस साइड से है और यहाँ से हमारा ओपन साइड है। तो अब हम इसकी कटिंग कैसे करेंगे, तो सबसे पहले जितनी भी हमारी लंबाई है जो कि चौंतीस इंच है, चौंतीस इंच में हमें दो इंच ऊपर पट्टी के लिए ऐड कर लेना है और डेढ़ इंच नीचे हमें फोल्ड करने के लिए ऐड कर लेना है, पट्टी फोल्ड करने के लिए। यानी कि हमें साढ़े सैंतीस इंच कपड़ा लेना है। इसको हम नाप लेंगे और उससे जितना भी ज़्यादा कपड़ा होगा उसे हम मिलाकर कटिंग कर देंगे। तो आपकी जो भी मेज़रमेंट हो लंबाई की, उसमें आपने साढ़े तीन इंच ऐड कर लेना है और बाकी सारे कपड़े को पट्टियों में या फिर डोरियों में जोड़ देना है। और यहाँ पे हम लाइन सीधा कर देंगे। इस तरीके से कटिंग करोगे तो अलग से आपको बेल्ट की पट्टी की कोई ज़रूरत नहीं है, ना नीचे की पट्टी की ज़रूरत है। एक कट में ये Petticoat तैयार हो जाएगा। तो अब कमर का निशान हम लगा लेते हैं। हमारी जो कमर है यहाँ पे चौवालीस इंच होगी, तो ग्यारह इंच पे हमने निशान लगा लिया, उसका चौथाई कमर का, और एक इंच हमने मार्जिन को ले लिया है। जितना भी कमर होगा उसकी चौथाई आप ले सकते हो यहाँ पे। और नीचे हमने सीधा ही मिला लेना, नीचे जितना भी कपड़ा है हमें रहने देना है। वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो जो लोग चैनल को SCBRIBE नहीं किए हो वो तो गलत बात है ना, तो चैनल को SCBRIBE कीजिए एंड सीखिए रोज़ कुछ नया और सरल तरीका। तो यहाँ पे हमने लाइन तो मिला लिया है और देखिए एक बार में हमारा ये Petticoat बहुत अच्छे लुक में तैयार होगा। नीचे से हमें डेढ़ इंच की गोलाई दे देनी है, जिससे हमारा Petticoat अच्छे शेप में आए। इस तरीके से मिला के, जैसे हम नॉर्मली चार कली की Petticoat में यहाँ पे शेप देते हैं, और इसे हमें कट कर लेना है। और ये बहुत ही सरल होगा तरीका। बहुत लोग दो कली की Petticoat बताते तो हैं, पर वो अलग से बेल्ट और पट्टियाँ बताते हैं। ये मेरे हिसाब से सबसे सरल तरीका है। अगर आपको लगे कि ये सरल तरीका है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो इस तरीके से हमें कटिंग कर लेनी है एंड कटिंग के बाद का लुक कुछ इस तरीके से आएगा, देखिए। और अब हमने इसकी सिलाई करनी है, ये भी आप इस वीडियो में कंटिन्यू सीख लीजिए क्योंकि इसका तरीका थोड़ा सा अलग होता है। अब हमने क्या करना है, पाँच इंच की खुली छोड़नी है फैब्रिक और दो इंच बेल्ट है, यानी कि हमें सात इंच पे निशान लगा लेना है यहाँ पे। जितने भी आपने खुला छोड़ना है उसके नीचे आपको सिलाई कर लेनी है, ऊपर खुला रहने देना है और इस साइड फिटिंग कर लेंगे हम। तो देखिए, ये हमने जो सात इंच का निशान लगाया था, मैं मशीन पे इसे सिल रही हूँ। वीडियो हेल्पफुल लग रही हो तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए एंड जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है वो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो हम फटाफट से नीचे से इसे जोड़ते हैं और जहाँ हमारे सात इंच का निशान लगा हुआ है वहाँ तक हम इसकी सिलाई करेंगे। और चार कली की पेटीकोट की वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वो भी आप देख सकते हो कि चार कली की पेटीकोट कैसे तैयार की जाती है दो मीटर कपड़े में। तो ये देखिए, हमने यहाँ तक सिल के फिर से मैंने उल्टा चला लिया है और अब मैं बताऊंगी आपको साइड की चाक बनाना। तो इस वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, अच्छे तरीके से समझिए। इसे हमने आधा आधा इंच पे ऐसे दो बार मोड़ना है, जैसे कि हम कुर्ती की चाक बनाते हैं सेम वैसे ही मैं पेटीकोट की चाक भी बनाती हूँ। तो फटाफट से हम ऐसे तैयार कर लेते हैं पेटीकोट की साइड वाली जो भी चाक कहिए, और इसे सिलने के बाद हमें बेल्ट तैयार करना है। तो फटाफट से वीडियो में आप कंटिन्यू रहिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा अलग और यूनिक वीडियो है जो कि पेटीकोट की है, दो कली की कटिंग वाली। एंड इस तरीके से आप तैयार करोगे दो कली की पेटीकोट, जो बिगनर्स है चाहे जिनको नहीं भी आता है वो भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, हमने एक साइड का चाक सिल लिया है और अब हमें दूसरे साइड का चाक सिल लेना है।
एंड अब हमें दूसरे साइड का भी इसी तरीके से तैयार कर लेना है।
ये प्रोसेस बहुत ही अच्छा होता है, मेरे ख्याल से बहुत ही हेल्पफुल एंड कंफर्टेबल होता है, जो कि पहले चाक तैयार करके फिटिंग करने से होता है। तो चलिए ये हमारा तैयार हो चुका है और अब हमें दूसरे साइड नॉर्मली सीधे फिटिंग कर लेनी है। ये साइड हमारा चाक वाला था और एक साइड फिटिंग वाला होगा, बस दो सिलाई होती है हमारी फिटिंग की। तो चलिए हम फिटिंग कर लेते हैं फटाफट से। तो जब हमने फिटिंग कर ली तो फटाफट से अब हमें बेल्ट की पट्टी तैयार करनी है ऊपर और नीचे की। तो चलिए हम उसे बता देते हैं आपको कैसे तैयार करना है। तो ये हमारा कमर का हिस्सा है और कमर में हमें दो दो इंच का निशान लगा लेना है, क्योंकि कमर के लिए मैंने दो इंच ऐड किया था कपड़े में। तो यहाँ पे हमने निशान लगा लिया है और इसी निशान के हिसाब से हमें कमर बना लेना है, सिलाई करनी है। देखिए आधा इंच इस तरीके से मोड़ेंगे और जो भी निशान है वहाँ तक हमें इस तरीके से इसे मोड़ लेना है।
बेहद ही सरल तरीका होता है ये। इस तरीके से हमारी बेल्ट अलग से अटैच करने का झंझट नहीं होता है और एक बार की कटिंग में हमारा बेल्ट और ये पूरा पेटीकोट तैयार हो जाता है। तो हमें इसे सिल लेना है आगे और पीछे और दो सिलाई चलानी होती है पेटीकोट पे। फिनिशिंग से दो सिलाई, चलिए दिखा देती हूँ मैं। ये देखिए हमारी दो सिलाई होकर ये पट्टी तैयार है और अब हमें नीचे की पट्टी कैसे मोड़नी है वो मैं आपको बताती हूँ।
कैसे निशान लगाना है वो मैं आपको बता रही हूँ।
तो ये हमारा नीचे का भाग है और नीचे की पट्टी के लिए मैंने डेढ़ इंच कपड़ा ज़्यादा लिया था तो हमें डेढ़ इंच पे निशान लगाना है।
नीचे वाले साइड पे हमें डेढ़ डेढ़ इंच का निशान लगाना है। आपका कपड़ा अगर ज़्यादा है तो आप निशान लगा सकते हो।
जितना भी कपड़ा आपके पास एक्स्ट्रा होगा उसमें से आपको बेल्ट और पट्टी के लिए कपड़ा बांट लेना है और उसी हिसाब से फोल्ड करना है।
तो हमने यहाँ पे डेढ़ डेढ़ इंच का मेज़र निशान लगा लेना है। निशान इस तरीके से राउंड डालना, ओके।
तो निशान हमने डेढ़ इंच का लगा लिया है नीचे और इसे हमें सिलना है इस तरीके से। आधा इंच मोड़कर उस निशान पे सिलाई करें। बेल्ट और पट्टी की सिलाई दोनों एक तरीके से होती है, बट बेल्ट में जो होता है हमें डिज़ाइन ऐड करना होता है। अभी तक आप अगर चैनल पे कंटिन्यू वीडियो को देख रहे हैं और नए हो तो फटाफट से सब्सक्राइब करके मेरी फैमिली में जुड़ जाइए। तो हमें इस तरीके से सिल लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे एक सिलाई चलाई है। इसी तरीके से हमें पेटीकोट के नीचे की पट्टी तैयार करनी है। ऊपर भी हमें एक सिलाई चलानी है और बीच में हमें डिज़ाइन ऐड कर देना है इस तरीके से। ये स्टेप आप स्किप भी कर सकते हो, अपने हिसाब से दो तीन स्ट्रेट सिलाई चला सकते हो। तो फाइनल लुक देखते हैं कि हमारा इस सिलाई के बाद ये देखिए हमारा पेटीकोट रेडी हो चुका है एंड बहुत ही सरल है। नीचे की पट्टी में मैंने डिजाइन ऐड किया है, तो आप देख सकते हो कि ये कैसा तैयार हुआ है। I hope कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी, वीडियो हेल्पफुल लगी होगी और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, पुराने हो पहले से जानते हो तो शेयर जरूर कीजिएगा इस वीडियो को अपनी फैमिली में।